वापस से वन प्रेस किया तो आफ, किलियर है, अन, आफ, अब यहाँ पर इस रिमोट की जो भी रेंज होगी, उस रेंज से आप इस बल्व को कहीं से भी कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर देखें, यहाँ पर लब अश्टुदेंट्स, वेलकम टू यूपी से एसस, O लेबल M4R5 सेरीज का लेक्चर नमबर 48 है, और हमने पिछले वीडियो में LCD को कनेक्ट करना देखा था, LCD के बारे में पूरा कंप्लीट कर लिया था, और आज हम इस वीडियो में IR सेंसर की बात करेंगे, तो IR सेंसर बिसिकली एक इंफरारेट सेंसर होता है, जो की इंफरार के से IR सेंसर भी है, तो IR सेंसर में भी क्या होता है, जो डेटा होता है, यहाँ पर भी डेटा ही होता है, जो की ट्रांस्मेट और रिसीव होता है, लेकिन इंफरारेट वेपस के माद्धिम से, ठीक है, और यहाँ पर इसमें दो चीज़े होती है, एक होता है IR रिसीवर और ब्लूटूथ स्पीकर का remote है, तो कोई भी remote हो, उसे पहली चीज तो इस वीडियो में हम उसे decode करना देखेंगे, ठीक है, decode कैसे करना है, वो हम देखेंगे, दूसरी चीज आपका कोई भी remote हो, उसमें जो लगा होता है, वो IR sender लगा होता है, और IR receiver उसे receive करता है, यह चीज केलियर हो गई, तो आपके घरों में जो TV होता है, उसमें क्या लगा होता है, यह IR receiver लगा होता है, और आपके remote में IR sender लगा होता है, तो जब भी आप कोई भी button प्रेस करते हैं, तो यह IR receiver उस data को receive करता है, और उस keeper जो भी function define किया गया होगा, वो function अपना काम करता है, तो आज हम इस वीडियो में यह भी देखेंगे पूरा, कि हम किस तरीके से किसी भी keeper, कोई भी function किस तरीके से define कर सकते हैं, तो जब भी हम वो button प्रेस करेंगे, तो वही काम होगा, जो हमने coding कर रखी होगी, पर्टेकुलर उस button के लिए, तो इस तरीके से हम remote को decode करना भी देखेंगे, आप किसी भी remote को decode कर सकते हैं, आपका TV remote हो, Bluetooth speaker remote हो, कोई भी remote हो, ठीक है, उसे हम आसानी से decode कर सकते हैं, आज हम इस वीडियो में पूरा समझेंगे, तो IR sensor आपको समझ में आ गया, यह basically क्या होता है, यह infrared waves पर काम करता है, इसमें एक receiver होता है, और एक sender होता है, तो sender तो चलो remote हो गया, सीधी जी बात है, यहाँ पर आपका IR main sensor है, याँ जो receiver है, इसमें तीन pin में हमें मिलती है, एक signal pin और दूसरी होती है GND, और तीसरी होती VCC, ठीक है, आप देखेंगे तो यहाँ पर IR sensor का, यहाँ पर एक pin जो होता है, वो थोड़ा सा बड़ा होता है, लॉंग ठीक है, तो जो बड़ा pin होता है, वो ground होता है, यहाँ पर अगर हम इसको अपने सामने इस तरीके से रखेंगे, तो right side वाला VCC और यह हमारा signal pin कहलाएगा, ठीक है, तो यह हमारा IR sensor है, ठीक है, तो यहाँ पर pin का जो configuration हमने आपको पता दिया, simple 3 pinे हैं, और इसे हमें connect करना है, VCC यहनि 5 volt current के साथ बिना register के, और यह ground और signal pin जो है, इसे हम किसी digital pin के साथ में connect करेंगे, ठीक है, कैसे digital pin के साथ में इसको हम connect करेंगे, और इसके लिए हमें जरूत पड़ेगी library की, ठीक है, remote library की जरूत पड़ेगी, यहाँ पर तो उसको भी हम insert करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे, irremote.h, यह library हमें जरूत पड़ेगी, और हम इसका जो remote है, उसको decode करके, हम इस पर कोई भी function करवा सकते हैं, ठीक है, तो सारी चीज़ें cover करेंगे, तो चली यहाँ पर सबसे पहले चलते है, tinkercad पर, और tinkercad पर यहाँ पर हम समझते है, क्योंकि हमें इसमें IR remote मिल जाता है, ठीक है, फिर उसके बाद इसका हम practical भी देखेंगे, तो यहाँ पर अगर हम बात करें code की, तो code जो है वो बिल्कुल simple है, यहाँ पर हमने sensor के बारे में आपको बता दिया, pin out के बारे में बता दिया, ठीक है, एक signal pin है, एक ground है, और यह एक VCC है, और इसमें हमें library की जरूद पड़ेगी, तो यहाँ पर first, यहाँ पर हमने library include कर ली, फिर हमने एक variable बनाया, IRS, यानि कि infrared sensor IRS नाम का एक variable बनाया, और इसे हमने connect किया है pin number 5 के साथ, यानि कि जो signal pin है, यह हमने कहां connect किया, Arduino board में pin number 5 के साथ में connect किया, clear है, फिर C1 नाम का एक हमने simple variable बनाया है, इसकी जरूद हमें आगे पड़ेगी, जिसमें हमने 1 assign कर दिया, C is equal to 1, इसमें हमने क्या डाल दिया, 1 डाल दिया, कोई confusion, कोई confusion नहीं, ठीक है, अब यहाँ पर code आगे read करते है, यहाँ पर यह दो variable simple बना लिए, जिसमें पहले तो बनाया, जिसमें हमने pin बताई, और यहाँ पर C में 1 डाल दिया, ठीक है, C की जरूत हमें counting के लिए पड़ेगी, जब हम loop चलाएंगे आगे, ठीक है, loop नहीं चलाएंगे, अच्छली, लोब condition लगाएंगे, तब जरूत पड़ेगी, increment करने की, फिलाल, फिर उसके बाद हमने क्या क्या, serial.begin, क्योंकि हमें इसकी जो remote की value है, वो serial monitor पर print करवानी है, ठीक है, serial monitor पर print करवानी है, कि जब हम कोई भी button दबाते हैं, तो हमारा क्या signal generate होता है, वो हम serial monitor पर print करके देखेंगे, ठीक है, फिर यहाँ पर pin number 2 को हमने output mode में रखा है, pin number 2 यानि जहाँ पर हम LED connect करेंगे, तो जब भी हम remote से कोई भी button प्रेस करेंगे, कोई भी का मलब कि जिस button पर जो LED सेट की गई होगी, तो वो button प्रेस करने पर हमारी pin number 2 पर जो LED है, वो on या फिर off होगी, यानि कि remote से हम उसे control कर सकते हैं, हमारा कोई भी LED है, इसमें सबसे पहले यहाँ पर हमने क्या बताया है, कि हमारा जो receiver है, वो कौन सी pin पर है, तो IRS में हमने pin number 5 यहाँ पर assign कर रखा है, वो बता दिया, और enable LED feedback, ठीक है, तो यह इसका predefined ने सेम रहेगा, बस IRS में यहाँ पर आपका variable change हो सकता है, जो आपने बनाया होगा, और जो भी आपने, जिस pin पर भी आपने connect कर रखा होगा, clear है, तो यहाँ पर इसमें आपको small letter और capital letter का ध्यान रखना है, ठीक है, फिर यहाँ पर हमारा start होता है loop, और जब loop start होगा, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, कि यहाँ पर हम use करेंगे irreceiver.decode function का, ठीक है, तो हमने सीधे condition लगा दी, irreceiver.decode, अब यहाँ पर क्या होगा, कि यह condition तभी true होगी, जब यहाँ पर remote से कोई भी button प्रेस की जाएगी, जब remote से कोई भी button क्या हो जाएगी, प्रेस की जाएगी, जब तक प्रेस नहीं की जाएगी, तब तक if block चले गई नहीं, और यहाँ पर आप एक चीज़ देखेंगे, कि if यहाँ पर हमारा start हुआ है, ठीक है, और यह पूरा last में बंद हुआ है, यानि कि जतना भी code है, इसमें सब पूरा if block के अंदर ही लिखा गया है, ठीक है, तो जब भी कोई button प्रेस होगी, तब ही हमारा if चलेगा, बना if block नहीं चलेगा, ठीक है, तो जब माल लेते हैं कोई भी button प्रेस की गई, तो यहाँ पर हमारा if block चला, और irreceiver.decode function call होगा, जिसमें यहाँ पर हमें कोई न कोई value मिलेगी, अभी क्या मिलेगी, यहाँ पर नहीं पता है, बस अगर कोई value होगी, तो condition true होगी, और कोई value नहीं होगी, तो condition false होगी, और जब कोई button प्रेस की जाएगी, तो कोई न कोई value होगी ही, तो इसलिए if block चल जाएगा, ठीक है, if block जब चलेगा, तो यहाँ पर हमने क्या किया, तो यहाँ पर हमने irreceiver.decode irdata.command, ठीक है, मलब हमने क्या किया, कि जो हमारी keys है, उसका जो data है, मलब उस पर जो भी value है, उसको हमने क्या किया, receive कर लिया, अब यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली है, कि यहाँ पर जो हमारा remote होता है, तो remote में जो भी इसका data होता है, जो data इसका generate होता है, वो यहाँ पर हम hexa format में मिलेंगे, programming में हमें यह मिल जाता है, ठीक है, तो string type का यहाँ पर हमने एक variable बनाया, और इस variable में हमने यह वाला function लगा करके, ठीक है, यह पूरा complete, इससे क्या होगा कि जो भी button प्रेस की जाएगी, उसमें जो भी data होगा, वो IR code में आ जाएगा, और फिर हमने उसको serial.print, यहनि serial monitor पर वो data हमने print कर लिया, कुछ delay दे दिया, यहाँ पर delay क्यों दिया है, आपको पता है, delay देने से क्या होगा कि जब आप button को प्रेस करेंगे, तो इतना time आपको मिल जाएगा, ठीक है, तो यह चीज होगा, यहाँ पर देखिए, pin configuration भी simple है, और यहाँ पर हमने यह इतना explain कर दिया, अब इतना ही समझते हैं, क्योंकि सबसे पहले हमें देखना है, कि जब हम कोई भी button दबाते हैं, तो IR code में हमें क्या data मिलता है, और फिर उसके according हम क्या करेंगे, उसके according यहाँ पर, फिर उसके according यहाँ पर हम एक और condition बनाएंगे, और हम किसी भी LED को on या फिर off कर सकते हैं, clear है, तो इसके बारे में भी हम just समझेंगे, और पहली बात तो यह है, कि यह तो आपको समझ में आई ही गया होगा, बस यहाँ पर यही देखना है, कि यह चीज क्यों लिखी गई है, तो चलते हैं, यहाँ पर फटाफट connection करते हैं, connection काफी easy है, तो यहाँ पर हमें search करना है remote, ठीक है, यहाँ पर हमें remote type करना है, IR नहीं, remote type करेंगे, तो remote state related, यहाँ पर IR sensor, और यह आपका remote दो चीज़े यहाँ पर मिल जाएंगी, ठीक है, तो इसको हटाते हैं, और यहाँ पर हमें जरूरत पड़ेगी एक LED की, एक register की, और यहाँ पर नीचे बढ़ते हैं, और यहाँ पर हमें breadboard की, ठीक है, तो यह तीन चीज़े हो गई, तो यहाँ पर breadboard को इध कतवली बात नहीं है, ठीक है, तो यह हो गया, और यह हमने sensor यहाँ connect कर दिया, sensor में यह हमारा out यानि की signal pin है, यह हमारा ground है, और यह हमारा power यानि की 5V से connect करना है, ठीक है, तो यह हमारा हो गया remote, clear है, यह सारी चीज़े clear है, चलिए, remote को यहाँ पर रख लेते हैं, ठीक है, अफट अफट connection करते हैं, तो यह हमने उठाया 5V, ठीक है, 5V हमें cable देना है, यहाँ पर तो हम directly इसको दे देते हैं, ठीक है, यह हमारा हो गया 5V, और यह हमारा क्या है, यह हमारा है ground, ठीक है, तो ground हमने दे दिया, इसको यहाँ से दे दिया, या फिर यहाँ से दे देते हैं तो ये pin number 5 के साथ हमने इसका signal pin connect कर दिया और LED को हम connect कर देंगे pin number 2 के साथ LED को हमने कहा connect कर दिया pin number 2 के साथ में कोई confusion कोई confusion नहीं अब यहाँ पर LED को हमें ground देना है तो यहाँ से उठा करके हम ground यहाँ से भी दे सकते हैं या फिर हमें ground देखे, यहाँ पर तो मिल ही रादम, यहाँ से भी दे सकते हैं, फिलहल ground जो है, वो हम यहाँ से दे देते हैं, तो LED को ground मिल चुका है, और यह pin number 2 के साथ connect है, IR sensor हमारा pin number 5 के साथ में connect है, ठीक है, अब चलते हैं, यहाँ पर code में, और फटा फट जो है, code यहाँ हम copy paste कर लेते हैं, ताकि लिखने में time waste ना हो, और जो code है, यह आपको हमने explain कर दिया है, ठीक है, तो यहाँ पर यह जो library है, IR remote.h, तो इसे भी जो हमें include करना पड़ेगा, तो यहाँ पर इसको हमने copy किया, पूरा code, और यहाँ पर paste कर दिया, ठीक है, चलिए, तो यह हमारा code है, और अभी यह काम करते हैं, कि यहाँ पर यह जो if और else if condition लगी है, इसको थोड़ी दिर के लिए comment out कर देते हैं, यहाँ पर हमने क्या किया, इसको कर दिया comment out, ठीक है, तो यहाँ पर यह वाला जो है, यह हमारा हो गया loop का curly bracket, और यह हमारा है if block का, ठीक है, तो दो curly bracket को छ करते हैं, serial monitor, और यहाँ पर हम कोई भी button यहाँ से press करते हैं, जैसे हमने example के लिए zero press किया, तो zero जब हम press कर रहे हैं, तो यहाँ पर हमारा कौन सा signal generate हो रहा है, C, क्या generate हो रहा है, C generate हो रहा है, यानि कि यह जो हमारा remote है, तो इस remote का जो भी manufacturer होगा, तो इस zero button में उसने क्या क से हम कोई भी key को map कर सकते हैं, तो उसी तरीके से यह चीज इसमें fix है, तो यहाँ पर क्या है कि particular यह जो remote है, इस remote में क्या है, कि यहाँ पर हमारा इसमें एक तरीके से हम कह सकते हैं, कि इसमें एक cell पड़ी ही है, दूसरी चीज इसमें memory भी है, और processing power भी है, जो प्रोसेसिं प्रेस करते हैं, तो 14 है, 5 प्रेस किया, तो 15 है, clear है, तो यह remote होते हैं, तो इस तरीके से हम remote को decode कर सकते हैं, एक बार इसको clear करते हैं, फिर से देखिए, कोई भी remote हो आपका, ठीक है, यहाँ पर जो हमारा coding है, जो हमारा sensor है, यह किसी भी remote के, इस नेंड किये हुए data को receive कर सकता है, तो जैसे यहाँ पर हमने power button press की, तो यहाँ पर power में कяла रहा है, zero आ रहा है, और यहाँ पर volume plus, तो यहाँ पर कया रहा है, यहाँ पर यह button ने stop की है, तो यहाँ पर two आ रहा है, ठीक है, forward, backward, pause, और यहाँ पर volume plus, minus, जो भी button हम प्रेस कर रहे हैं, उससे कोई ना कोई यहाँ पर क्या हो रहा है कोड जनरेट हो रहा है यह बात आपको समझ में आ गई आपके remote में कुछ दूसरा भी हो सकता है यहाँ पर हमने 0 प्रेस किया तो 0 में C आ रहा है और आपके remote में हो सकता है कि 0 या कोई और button प्रेस करें तो कुछ और आ रहा हो तो जब भी कोई 0 बटन प्रेश करें, तो यहाँ पर यह LED हमारी on हो जानी चाहिए, और अगर कोई 1 बटन प्रेश करें, तो यह LED हमारी क्या हो जानी चाहिए, अगर हम ऐसा चाहते हैं, तो simply कर सकते हैं, उसके लिए क्या करना है, देखिए, 0 प्रेश कर रहा है, तो हमारा signal C जनरेट हो रहा है, और 1 प्रेश कर रहा है, तो हम simple सी condition लगा देंगे, कि जो हम data यहाँ पर receive करते हैं, जैसे आपको पता है ना, कि जो भी remote से data receive हो रहा है, वो किसमें store हो रहा है, देखिए, यहाँ पर IR code इस वारे variable में store हो रहा है, और इसी को तो हमने print करा रखा है, तो अ या फिल लोग कर सकते है, simple है, यही basic सा हमारा logic है, और अगर कोई प्रेश करें 1, यानि कि IR code is equal to equal to 1, तो हमें pin number 2 को यानि कि इस LED को off कर देना है, digital write function का यूश करके, उसे off या on करवा सकते हैं, बास समझ में आ गई, और अगर हम एक ही button से, यानि 0 button से, या 1 button से, या किसी भी यानि कि 0 पर क्या रहा है, तो यहां पर लगा देंगे condition C, यानि IR code is equal to equal to C, जब इसकी value C हो, तो LED को directly on नहीं करवाएंगे, बलकि ये भी check कर लेंगे कि button जो है, वो कितनी बार press की कही, अगर first time है, तो हम on करवाएंगे, second time है, तो off करवाएंगे, third time है, तो on करवाएंगे, fourth time है, तो off करवाएंगे, तो यहां पर आप एक चीज देखेंगे 4 पर off होगा, 5 पर on होगा, और 6 पर off होगा, फिर 7 पर on होगा, 8 पर क्या होगा, और यहां 9 और यह होगा 10 और यह 11 तो इस तरीके से आप देखेंगे, तो यह हमारा क्या है, यह हमारा सारा का सारा odd number है, ठीक है, तो odd number है, और यह सारा क्या है, even number है, तो simply हमें क्या करना है, कि हम किसी भी number को अगर 2 से ध्यान देना किसी भी number को अगर 2 से divide करते हैं कोई भी number हो छोटा हो बड़ा हो तो अगर 2 से divide करने पर वो 0 हो जाता है इसका मतलब वो क्या है उसका मतलब यह number जो है even है क्या है even है और अगर 2 से divide करने पर 0 के अलावा कुछ और बचता है इसका मतलब व इसको हमने हटाया, यह अनकमेंट कर दिया, अब इस बेसिक से code को समझ लेते हैं, इसमें F लिखा है, तो actually यह जब code यहाँ पर हमने बनाया होगा, तो remote हमारे पास कोई दूसरा होगा, तो अभी हम 0 बटन को target करते हैं, तो यहाँ पर हम क्या कर देते हैं, C, यहाँ पर double code के अ तो LED एक बार में आओं, दूसरी बार में off होगी, कैसे, आपको पता है कि C में, हमने starting में, इस code में C में क्या किया था, C में 1 डाला था, क्या डाला था, C में 1 डाला था, ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या होगा, कि जब कोई पहली बार button प्रेस करेगा 1, तो C में already 1 है, तो यहाँ पर यह दोनों condition true होनी चाहिए, कैसे, क्योंकि यहाँ पर बीच में हमने end operator का इस्तमाल कर रखा है, ठीक है, तो end operator का मतलब कि दोनों operand true होने चाहिए, तब ही यहाँ पर condition true मानी जाएगी, तो अब यहाँ पर देखे क्या हो रहा है, IR code is equal to 10, यानि कि जब कोई button प्र number है, one है, two है, three है, four है, कुछ भी हो सकता है, मुलब जैसे button प्रेस करते जाएंगे, लेकिन main बात यह है, कि अगर वो two से divide होने पर one बचता है, तो one कब बचेगा, देखे, one तभी बचेगा, जब हमारा क्या होगा, number odd होगा, तभी one बचेगा, तो जब odd होगा, तो हमें क्य बचने पर on कर देना है, zero बचने पर off कर देना है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर one का मतलब odd number होगा, और zero है नहीं बचा, तो इसका मतलब even number होगा, जो अभी आपको हमने explain किया था, वही सेम यहाँ यहाँ पर हमने यह coding यूज किया, या फिर यहाँ पर आप ऐसा भी कर सकते है, कि इस equal to equal to zero है, इसका मतलब confirm है कि even number है, लेकिन कभी कभी क्या होगा, कि जब कोई बड़े number आगे होंगे, लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात यही है, कि अगर हम किसी और संख्या से divide करेंगे, तो remainder कुछ भी हो सकता है, लेकिन अगर किसी और संख्या को हम 2 से divide करेंगे, तो उसकार जो remainder है, या 0 बचेगा, या 1 बचेगा, इसके लाओ और कुछ होई नहीं सकता, ठीक है, किसी भी number को, एक integer number को, integer number को 2 से divide करते हैं, तो या तो 0 बचेगा, या तो 1 बचेगा, तो यह वाली condition भी true है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, या फिर हम ऐसा भी कर स सुके होंगे, तो simple सा code है, आप चलिए, वापस रिर प्रोग्राम रन करेंगे, और अभी आप देखेंगे, कि 1 बचेगे कि 1 बचेगा, प्रेस करने पर हमारी LED जो ही है, और आफ होगी, तो यहाँ पर प्रोग्राम को start करते हैं, और यहाँ पर बचेगा, तो देखे, 1 प्र प्रेस करने पर pin number 2 high या low होगी, और 2 बटन प्रेस करने पर pin number 3 पर हमको LED connect कर सकते हैं, और 3 बटन प्रेस करने पर इस तरीके से आप पास समझ पा रहे होंगे, या फिर particular हम एक ही बटन पर multiple LED यानि कई सारी LED को एक ही बटन से off या फिर on भी करवा सकते हैं, यह आपकी skill पर depend करता है नहीं, प्रैक्टिस आपने कितनी कर रखी कोडिंग की उसके उपर depend करता है, क्योंकि connection जो है वो यही रहेंगे, बस यहाँ पर आपको code यानि इसके logic होगरा वो समझना है, ठीक है, और I think आप कर भी लेंगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो यहाँ पर तो यह चीज होती है, तो I think यहाँ पर आप समझ चुके होंगे, अब इसी में relay module को देखे हमने पढ़ रखा है, तो अगर हम relay module का इस्तमाल करें, तो इस LED की जगे पर हम relay module का इस्तमाल करके, किसी 20W या 40W की LED है, जो की 220V AC करंट से operate होती है, उसको भी हम control कर सकते हैं, हम किस किसी fan को control कर सकते हैं, किसी LED को, refrigerator को, किसी भी electric equipment को हम remote के जरीए control कर सकते हैं, उसके लिए हमें relay की ज़रोत होगी, तो अभी हम just practical उसका देखेंगे, ठीक है, relay module का इस्तमाल करके आपको हम आज दिखाएंगे इस वीडियो में, हलाकि relay module को हमने पहले भी समझ लिया है, कि relay module क कैसे connection करते हैं, कैसे काम करता है, सारी चीज़े समझ चुके हैं, तो अभी यहाँ पर आपको यह समझ में आ गया होगा है, कि हम किसी भी remote को किस तरीके से decode कर सकते हैं, कोई भी remote हो सकता है, TV remote हो, कोई दिखकत नहीं, ठीक है, आप इसी तरीके से उसको decode करें, और कौन सी बटन पर क्या आप set करना चाहते हैं, उसके code के according यहाँ पर आपको conditional statement लगानी होगी, ठीक है, तो I think यहाँ पर आपको सारी बाते इसमें समझ में आ गई होगी, तो अभी यहाँ पर चलिए चलते हैं, और फटा फट connection करते हैं, हम क्या करेंगे, कि इस LED की जगे पर हम relay module का यूज करेंगे, IR sensor हमारा यही सेम रहेगा, ठीक है, और जो remote है, वो भी हमारे पास यही वाला है, लेकिन remote में यहाँ पर जैसे 0 और 1 बटन प्रेस करने पर इसमें कोई और दूसरा मलब code आ रहा है, हमारे में कोई दूसरा आ रहा है, तो उसके according यहाँ पर हम उसको fix करेंग module का इस्तमाल किया है, जिसके जरीए यहाँ पर हम इस AC bulb को भी operate करेंगे, ठीक है, यहाँ पर AC bulb को operate करेंगे, relay module की मदद से, तो चले यहाँ पर यह जो code है, यह आपको हम पूरा explain कर चुके हैं, और यहाँ पर अगर library की बात करें, इसमें तो यहाँ पर आपको चले जाना है और यहाँ पर यह हमारा simple सा code है, लेकिन यहाँ पर हमें सबसे पहले तो decode करना है, क्योंकि यहाँ पर देखे, F है और F है, तो यहाँ पर एक काम करते हैं, इसको थोड़ी देर के लिए comment out कर देते हैं, यहाँ पढ़ा रहने देते हैं, इससे कोई फरक नहीं पड़ता, यह पर हमारा board select है, Arduino COM5, यहाँ पर हमारा code है, अपलोड हो चुका है, ठीक है, अपलोड हो रहा है भी, तो यह अपलोड हो गया, और अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, कि remote से कोई भी button प्रेस करते हैं, जैसे यहाँ पर हमने प्रेस किया 1, तो serial monitor यहाँ पर open करते हैं, और remote को decode क अपलोड हो इसे अशेट करते हैं, तो यह हमारा serial monitor यहाँ पर open हो चुका है, ठीक है, अब यहाँ पर जब हम one button press कर रहे है, तो देखें, यहाँ पर A cucumber हो रहा है, और two button से करने पर क्या रहा है, यहाँ परacy हो तो यहाँ पर अगर वाटन से यहाँ पर देखें, नि one press करें clear है I think यहाँ पर आप बात sorry यहाँ पर क्या करेंगे A करेंगे ठीक है यहाँ पर 1 से क्या generate हो रहा है A generate हो रहा है तो यहाँ पर हमारा A रहेगा और अब एक बार इसको verify करके फिर से upload करते हैं और अब यहाँ पर आप देखेंगे यह upload हो चुका है upload ठीक है complete है अब यहाँ पर ह एक सेकेंड serial monitor open करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर जब हम one button प्रेस कर रहे हैं तो हमारी LED यहाँ पर देखेंगे on हो रही है फिर off हो रही है फिर on हो रही है और अगर हम कोई और बटन प्रेस करेंगे 25T तो यहाँ पर signal तो generate हो रहा है लेकिन बटन हमारी on off जो LED है यह on off नहीं होगी क्योंकि one button से यह set है तो one on वापस से one प्रेस किया तो off clear है on off अब यहाँ पर इस remote की जो भी range होगी उस range से आप इस bulb को कहीं से भी control कर सकते हैं ठीक है यहाँ पर देखें यहाँ पर इसकी range काफी ज्यादा होगी लिए कि इतना camera में हम capture नहीं कर पाएंगे तो बाकी four channel का भी आता है add channel का भी आता है तो आप एक ही remote से नहीं एक ही sensor से आप 8 channel का relay module यूज़ करके 8 अलग-अलग electric equipment को control कर सकते हैं remote के अलग-अलग button से ठीक है तो I think यहाँ पर आपको सारी बाते समझ में आ गई होंगी कि हमारा जो IR sensor है उसे हम कैसे use करेंगे remote जो है उसकी कर सकते हैं कि अपने phone से Bluetooth module को connect करके भी हम LED को on और off कर सकते हैं तो यह हम अगली वीडियो में देखेंगे तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में ओके सो थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो